नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का आपके YouTube channel spy tutorial में स्वागत करता हूं। उम्मीद करता हूं आप लोगों की तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही होगी। अभी तक हमने जितना कुछ भी देखा या सीखा वो सब समझ में आ गया होगा। जैसा कि कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन के सीरीज में हम लोग जो भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन आए हैं वो किस कॉन्सेप्ट पे पूछे गए हैं उसको एकदम डिटेल में सीख रहे हैं। तो आप मेरे साथ क्वेश्चन सॉल्व कीजिए और कॉन्सेप्ट को सीखिए। मैं गारंटी दे रहा हूं जो नेक्स्ट ईयर एग्जाम होगा वो इन्हीं कॉन्सेप्ट पे फिर से क्वेश्चन पूछे जाएंगे और डेफिनेटली आपकी एक अच्छी रैंक आ जाएगी। बस आपसे एक रिक्वेस्ट है कि जैसे ही वीडियो डिस्प्ले पे आए आप वीडियो को पॉज करिए और उस क्वेश्चन को खुद से ट्राई कीजिए। तब तक ट्राई कीजिए जब तक चारों ऑप्शन में से कोई एक ऑप्शन ना मैच हो जाए। उसके बाद मैं सॉल्व कर रहा हूँ, आप देखिए कि कहाँ पे मिस्टेक्स हुई है। जो मिस्टेक्स हुई है उसको लिखिए, कॉन्सेप्ट को रिवाइज कीजिए, फिर से सीखिए, ताकि नेक्स्ट ईयर जब इस कॉन्सेप्ट पे क्वेश्चन आए तो आपसे वो गलती दोबारा ना हो। चलिए बिना टाइम वेस्ट किए हुए सेशन स्टार्ट करते हैं। ये रहा डिस्प्ले पे पहला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूं, देखिए कि कहाँ पे गलती हुई। देखो इसमें कह क्या रहा है, In a vernier calliper, when both jaws touch each other, zero of the vernier scale shift towards left and its fourth division coincide exactly with a certain division on main scale. If 50 vernier scale division equal to 49 main scale division and zero error in the instrument is 0.04 millimeters, then how many main scale division are there in 1 centimeter? देखो यार ये कितना इजी क्वेश्चन है। हमने vernier calliper के बारे में पिछले लेक्चर में भी डिटेल में देखा था। यहाँ पे मैं आपको एक बार फिर से रिवाइज करा दे रहा हूँ। देखो ये है vernier calliper. Vernier calliper को हम क्या करते हैं, किसी का डायामीटर या किसी का डेप्थ वो सब मेजर करने के लिए यूज करते हैं। इसमें बेसिकली क्या होता है, ये देखो इसमें होता है जो ऊपर है jaw for measuring inner dimension, जिसका इनर डायमेंशन मेजर करना होता है उसको इन दोनों जॉ के बीच में रखते हैं, तो जिसका आउटर डायमेंशन मेजर करना उसको ये नीचे वाले दोनों जॉ के बीच में यूज करते हैं। ये देखो जो फिक्स है इसको हम बोलते हैं मेन स्केल। देखो ये लिखा हुआ है, ये है मेन स्केल अपना, और ये जो मूव कर रहा है ये स्केल पूरा, ये है हमारा vernier स्केल। आप ध्यान से देखो दोनों पे डिवीजन्स बने हुए हैं। देखो ना 1 से 2 एम एम के, देखो यहाँ पे 10 डिवीजन 15 कुछ भी बने हो सकते हैं, वो आपके स्केल पे डिपेंड करता है। बेसिकली हम मेट्रिक स्केल यूज करते हैं जो 10-10 डिवीजन रहते हैं।
इसी तरह यहाँ आपके vernier स्केल पे भी डिवीजन बने रहते हैं। तो हम इसको मेजर कैसे करते हैं, हमारे जो मेजर करना हम इन जॉ के बीच में रखते हैं। इसके बाद देखते हैं कि हमारा मेन स्केल पे कितनी रीडिंग आई, जैसे यहाँ पे आई है देखो मेन स्केल पे हमारा कितना आया है, देखो पाँच आया है, है कि नहीं, जितना भी आया होगा हम यहाँ से देख लेंगे। इसके बाद ये हमारा जो vernier स्केल है, ये मेन स्केल की किस डिवीजन से कहाँ पे कोइंसाइड कर रहा है, वहां से हम vernier स्केल की रीडिंग निकालते हैं। अब यार ये vernier स्केल है, कुछ ना कुछ तो एरर होगा ही, तो उसमें जो होता है एरर वो क्वेश्चन में दिया हुआ है। अगर कोई एरर नहीं है तो हम इसका लीस्ट काउंट निकालते हैं, तो कितने तक एकदम एक्यूरेट मेजर कर सकता है, उसी पे क्वेश्चन बार बार आते हैं। तो आपका लीस्ट काउंट इक्वल टू क्या होता है कि कितना मेजर कर सकता है, one main scale division minus one vernier scale division, इनके बीच कितना डिफरेंस है उसी को हम बोलते हैं लीस्ट काउंट। इसके बाद जो हमारा टोटल रीडिंग आती है वो हमारा देखो मेन स्केल पे कितना रीडिंग हुआ, मेन स्केल पे रीडिंग प्लस vernier स्केल की रीडिंग। अब vernier स्केल पे देखो डिवीजन कौन साइड करा था, हम कैसे निकालेंगे, जो हमारा लीस्ट काउंट आएगा उसमें हमारा vernier स्केल डिवीजन जहां पे कोइंसाइड कर रहा होगा उसको मल्टीप्लाई कर देंगे। बस vernier calliper में यही कॉन्सेप्ट है और इस कॉन्सेप्ट पे आप देखो ना हर साल नीट या JEE एक क्वेश्चन पूछता ही पूछता है। चलो कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। देखो क्या हमको दिया है, fourth division coincide exactly a certain division on main scale. If 50 vernier scale division equal to 49 main scale division, यहां से आपको एक रिलेशंस बना लेना है। क्या हमको दिया है, 50 vernier स्केल डिवीजन, यही दिया है ना, 50 vernier स्केल डिवीजन हमारा कितने के बराबर है, 49 मेन स्केल डिवीजन के क्वेश्चन में दिया जाता है अक्सर। तो यहाँ से आप एक रिलेशंस निकाल लो, किसका, किसी एक का भी, क्योंकि लीस्ट काउंट इक्वल टू हमारा क्या होता है, लीस्ट काउंट इक्वल टू हमारा one main scale division minus one vernier scale division. तो इसमें से हम देखो दो वेरिएबल है, इसमें से किसी को हम एक में कन्वर्ट करेंगे, किसी को भी आप कर दो। चलो मैं वन vernier स्केल डिवीजन को कन्वर्ट करता हूँ, ये हमारा कितना आएगा ऊपर वाले में देखो one V S D equal to forty nine main scale division divided by fifty है कि नहीं। यहाँ पे जैसे ही ये आया, अब इसको उठा के हम यहाँ पे रख सकते हैं कि नहीं, बिल्कुल रख सकते हैं। Least count equal to one M S D minus, ये देखो वी एस डी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, forty nine by fifty M S D. यहाँ से जब हम एलसीएम लेंगे आएगा फिफ्टी, इसको सॉल्व करेंगे, लीस्ट काउंट इक्वल टू हमारा निकल के आएगा fifty minus forty nine, M S D दोनों में कॉमन है तो एक साथ लिखते हैं, डिवाइडेड बाई फिफ्टी, इधर क्या आ जाएगा एम एस डी।
जब इसमें से हम घटाएंगे तो हमारा लीस्ट काउंट की वैल्यू निकल के आएगी one by fifty main scale division. बोलो ये समझ में आया कि नहीं? आपको आसानी से समझ में आ गया होगा। देखो अगर किसी तरह हमको मेन स्केल डिवीजन का पता चल जाए, मेन स्केल पे कितना डिवीजन है, तो एक सेंटीमीटर में कितने डिवीजन होंगे हम निकाल सकते हैं कि नहीं? बिल्कुल निकाल सकते हैं। अब हमारा मेन टारगेट है लीस्ट काउंट किसी तरह पता चल जाए, क्योंकि लीस्ट काउंट यहाँ दिया नहीं है। उसके लिए देखो हमें एरर दिया है और हमको पता है जो हमारा एरर होता है वो कितना डिवीजन स्केल आगे जाता है। देखो एरर क्या होता है, जब हम इस जॉ को यहाँ पे एकदम सटाएंगे तो ये जो है ना ये आपका मेन स्केल है, और देखो vernier को मानो मैं यहाँ रेड कर रहा हूँ, ये दोनों सेम पे आते हैं तो हम बोलते हैं कि कोई एरर नहीं है। अगर बाई मिस्टेक ये हमारा इससे आगे या पीछे हो जाता है, जो हमारा vernier स्केल है तो उसमें हम बोलते हैं कि कुछ ना कुछ एरर है, तो उसको हम ऐड या सब्ट्रैक्ट करते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। देखो मैं डिटेल में एक्सप्लेन कर रहा हूं ताकि इस टाइप के क्वेश्चन आए आप आसानी से कर देना, और बार बार ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे देखो हमको क्या दिया है, जीरो एरर दिया हुआ है। कितना दिया हुआ है, जीरो पॉइंट फोर एम एम। यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ जो हमारा जीरो एरर है वो हमारा कितना है, जीरो एरर हमारा है zero point zero four M M है कि नहीं। देखो एम एम में दिया है। अब हमारा जीरो एरर इक्वल टू होता क्या है, जीरो एरर इक्वल टू हमारा फार्मूला होता क्या, हम निकालते कैसे हैं, कितना स्केल वो आगे शिफ्ट हुआ है, नंबर ऑफ डिवीजन वो कितना शिफ्ट हुआ है, फोर्थ डिवीजन है कि नहीं, यही हुआ है ना। तो ये होगा fourth into least count into least count, और हमें देखो जीरो एरर दिया हुआ है जीरो पॉइंट जीरो फोर दिया है कि नहीं, एकदम आसानी से यहाँ से हम निकाल लेंगे zero point zero four equal to four into least count. यहाँ से जो हमारा लीस्ट काउंट की वैल्यू आएगी वो हमारी कितनी निकल के आएगी, जब हम चार को इससे डिवाइड करेंगे zero point zero one M M, unit का ध्यान रखना। अब देखो जैसे ही हमें लीस्ट काउंट पता चला तो क्या हम यहाँ पे रख के मेन स्केल डिवीजन की वैल्यू नहीं निकाल सकते, आराम से निकाल सकते हैं। तो यहाँ से हमारा zero point zero one equal to one by fifty main scale division, और ये वैल्यू हमारे किसमें है, एम एम में है, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ। तो यहाँ पे जब हम वन मेन स्केल डिवीजन निकालेंगे ये हमारा कितना निकल के आएगा, फिफ्टी का इसमें मल्टीप्लाई कराएंगे तो निकल के आएगा जीरो पॉइंट फाइव एम एम। एक मेन स्केल पे कितने डिवीजन बने हैं, जीरो पॉइंट फाइव एम एम, और एक सेंटीमीटर में हमारा कितना एम एम होता है, एक सेंटीमीटर में होता है हमारा टेन एम एम। और देखो एक एम एम में हमारे कितने बन रहे हैं, जीरो पॉइंट फाइव। यहाँ पे देखो ना एक एम एम में हमारा जो है।
जो हमारा वन एम एस डी है, यहाँ पे देखो जो हमारा वन एम एस डी है, एक एम एस डी बराबर हमारा कितना है, zero point five M M के। एक एम एम में कितने होंगे, टू डिवीजन बनेंगे, है कि नहीं। एक एम एम में हमें कितने चाहिए, एक एम एम में हमें चाहिए टू मेन स्केल डिवीजन, है कि नहीं। तो अगर एक एम एम में टू मेन स्केल चाहिए तो टेन एम एम में कितने मिलेंगे, तो वन सेंटीमीटर इक्वल टू हमारा निकल के आएगा, कितना निकल के आएगा, ट्वेंटी मेन स्केल डिवीजन। ये रहा हमारा आंसर। कौन सा ऑप्शन सही हुआ, ऑप्शन डी। तो कितना इजीली हमने इसको निकाल लिया, कुछ नहीं करना है यार, लिस्ट काउंट निकालना है। लिस्ट काउंट के लिए हमें जीरो एरर का फार्मूला है। जीरो एरर होता है हमारा कितने नंबर जो ये स्केल है कितना आगे पीछे मूव कर रही है मेन स्केल से, आगे या पीछे जा रही है, उसमें लिस्ट काउंट का मल्टीप्लाई कर देंगे, जीरो एरर आ जाती है। जीरो एरर हमको दिया हुआ था, लिस्ट काउंट को निकाला, यहाँ पे पुट किया और हमारी वैल्यू निकल के आ गई। इस क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट को अच्छे से सीख लेना और screw gauge का जो मैंने पिछले लेक्चर में कराया था, क्योंकि नेक्स्ट टाइम इस टाइप के क्वेश्चन आने की बहुत ही ज़्यादा पॉसिबिलिटी है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर ना समझ में आया हो एक बार फिर से देखिए और अच्छे से सीखिए। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूँ, देखिए कि कहाँ पे गलती हुई। देखो यार टाइम दे के अब भी अच्छे से कॉन्सेप्ट सीखिए, क्योंकि आप प्रैक्टिस कर रहे हो अपनी गलतियों को दूर करने के लिए। नहीं अभी दूर करोगे एग्जाम में सेम मिस्टेक होगी और फिर से आपको एक साल वेट करना होगा। इससे बेहतर है कम क्वेश्चन करो लेकिन कॉन्सेप्ट को सीखो, वही कॉन्सेप्ट बार बार रिपीट होंगे। देखो इसमें कह क्या रहा है, to find the spring constant K of a spring experimentally a student commits 2% positive error in the measurement of time and 1% negative error in measurement of mass. The percentage error in determining value of K is. देखो यार ये कितना इजी है, जब मैंने आपको कॉन्सेप्ट सिखाया था सारी चीजें आपको डिटेल में सिखाया था। देखो ये कोई एक हमारी स्प्रिंग है, ठीक, आपको पता है कि इस पे एक बॉब या मास कुछ भी आप लगा दो, एक मास है, इसकी स्प्रिंग कांस्टेंट है के। आपसे पूछ रहा है कि एक स्टूडेंट यहाँ पे परफॉर्म कर रहा है एक एक्सपेरिमेंट, अगर इसका हमें टाइम पीरियड निकालना होता था तो टाइम पीरियड का फार्मूला हमारा क्या होता था, याद है कि भूल गए, two pi under root M by K, जहाँ पे एम क्या होता था, यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, जहाँ पे इस टाइप के भी क्वेश्चन बहुत बार आए हुए हैं। एम होता था मास और के क्या है हमारा स्प्रिंग कांस्टेंट है कि नहीं। देखो फार्मूले में चीजें पता होनी चाहिए, नहीं तो क्या कैसे अप्लाई करना आप वही भूल जाओगे, इसलिए अच्छे से सीखो। अब देखो दिया क्या है, वो किसमें क्या में गलती कर रहा है, Two percent positive error in measurement of time. अब पॉजिटिव एरर को हम कैसे देखते हैं, जो हमारा चेंज है टाइम में, इसके रिस्पेक्ट में, ओरिजिनल टाइम के रिस्पेक्ट में परसेंटेज एरर है इंटू हंड्रेड, वो कितना किया है, प्लस टू परसेंट। मास को मेजर करने में कितना एरर किया है, जो हमारा डेल्टा एम बाई एम है, और परसेंटेज एरर को हम ऐसे हंड्रेड से मल्टीप्लाई करके लिखते हैं ना, इसमें माइनस वन परसेंट का इसने एरर किया है। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? तो आपसे बोल रहा है कि के में कितना एरर आएगा उसको आप कैसे निकालोगे। चलो इसको सॉल्व करते हैं। अब क्या करेंगे, इसका हम दोनों तरफ स्क्वायर कर देते हैं, तो हमारा टी स्क्वायर इक्वल टू क्या आ जाएगा, फोर पाई स्क्वायर, इधर ब्रैकेट हट जाएगा, एम बाई के। हमसे के की वैल्यू पूछ रहा है तो के को हम इस साइड लाते हैं, के equal to four pi square होगा कि नहीं, के equal to four pi square M by T square. जब यार मैं आपको unit and measurement सिखा रहा था, वहां पे एक ट्रिक बताया था कि डिफ्रेंशिएट करके कैसे लिखते हैं। इससे बेहतर है कि जो जैसा पावर है आप मॉड में सारी चीजें लिख देने का एरर में क्या आएगा। देखो फोर पाई स्क्वायर कांस्टेंट है, इसमें कोई एरर नहीं आएगा, एरर मास और टाइम में आ रहा है। तो हमारा इसको हम कैसे लिखेंगे, अगर एरर हमें लिखना है डेल्टा के बाई के है कि नहीं, इक्वल टू, यहाँ पे देखो आपको किस में लिखना है, मॉड में, कुछ नहीं करना है। तो मास है डेल्टा एम बाई एम, कुछ भी रहे साइन पॉजिटिव आती है, गलतियां हमेशा जुटती हैं, इसके लिए चलो मैं मॉड लगा देता हूँ। प्लस अब देखो ये जो टी नीचे है ये ऊपर जाएगा, क्या हो जाएगा माइनस, तो मैं मॉड लगा देता हूँ माइनस टू, जो पावर रहे वो आगे आ जाएगा, फोर फाइव कुछ भी रहे। इस पे मैंने एक आपको ट्रिक सिखाया था, ये आएगा डेल्टा टी बाई टी। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? अब कुछ नहीं, हमको परसेंटेज एरर में वैल्यू चाहिए, हम मॉड हटाते हैं और सब में हंड्रेड का मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे जब हम परसेंटेज एरर लिखेंगे delta K by K into hundred इधर कराएंगे, इधर हमारा क्या आ जाएगा delta M by M into hundred. देखो कितना इजी क्वेश्चन है, ये सब सारा डेटा हमको दिया हुआ है। प्लस मॉड हटेगा, माइनस मॉड में पता है सारी चीजें प्लस में होती हैं, two into delta T by T into hundred. तो ये चीजें समझ में आई कि नहीं? देखो ये दोनों हमको क्वेश्चन में दिए हुए हैं, delta T by T, delta M by M. Concept पता होगा, आप दो, आप इसको तीस से चालीस सेकेंड में क्वेश्चन को कर दोगे। तो डेल्टा एम बाई एम को कितना भले निगेटिव दिया है, आपको पॉजिटिव लेना है, इसलिए मैंने मॉड में लगा के दिखाया, ठीक। ये आएगा हमारा वन परसेंट है कि नहीं, plus two into two percent. जब इसको हम सॉल्व करेंगे कितना आएगा, टू टू जा फोर प्लस वन, तो जो हमारा स्प्रिंग कांस्टेंट के कोई मेजर करने में परसेंटेज एरर आई है वो कितना निकल के आई है, फाइव परसेंट। देखो कितना इजीली हमने इस क्वेश्चन को कर दिया। अगर ये आपको पता होगा तुरंत आप ये फार्मूला लगाओगे और ये करने की जरूरत ही नहीं यार, दो दूना चार एक पाँच, सीधा यहीं कर दो, क्वेश्चन खत्म।
लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट होंगे, इसलिए मैं डिटेल में सारी चीज़ें एक्सप्लेन कर रहा हूँ ताकि कॉन्सेप्ट समझ में आए। इसमें मैंने ट्रिक्स गाया था, कुछ भी पावर दिया रहे, पावर को सामने लेके आना है और जितना एरर दिया है उतना मल्टीप्लाई कर दो, आपको एरर मिल जाएगी। तो ये क्वेश्चन समझ में आया कि नहीं? नहीं समझ में आया है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, कॉन्सेप्ट को सीखिए, डेफिनेटली आपको समझ में आ जाएगा। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए। ये रहा dimensional analysis का बहुत ही अच्छा क्वेश्चन और इसी साल JEE Main 2024 में पूछा गया है। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हो गया तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूँ, देखिए कि कहाँ पे गलती हुई है। देखो यार ये तो एकदम इजी है। क्या बोल रहा है आपको, ये चार दिए हैं, torque, magnetic field, magnetic moment, permeability या फ्री स्पेस, और इनका dimensional फार्मूला दिया है। तो चलो हम एक एक करके इन चारों का निकालते हैं ताकि नेक्स्ट टाइम इन चारों में से इंडिविजुअल भी कोई पूछ ले तो आप आसानी से कर लो। तो चलो सबसे पहला क्या दिया है हमको, टार्क। टार्क इक्वल टू हमारा क्या होता है, देखो फार्मूला रटिएगा मत। टार्क इक्वल टू हमारा क्या होता है, फोर्स इनटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस होता है कि नहीं। एफ क्या है, एफ है हमारा फोर्स, ये लिख देते हैं नहीं तो आपको कंफ्यूजन होगी। और डी क्या है हमारा, परपेंडिकुलर डिस्टेंस फोर्स से। टार्क यहीं से तो आता है ना, इसके बारे में हमने पूरी डिटेल में समझाया है चीजें। अगर हमें टार्क का dimensional लिखना है, टार्क को हम ऐसे टाउ बोलते हैं। फोर्स का क्या होता है, M L T minus two, यही होता है ना, तो हम डायरेक्ट लिखते हैं। देखो दोनों का जब लिखोगे तो आपको क्या आएगा, डी का एल होता है, डिस्टेंस को हम लेंथ में मेजर करते हैं, तो टार्क का हमारा आ जाएगा एम एल स्क्वायर, यही आएगा ना, M L square T minus two. ये रहा हमारा टार्क का डायमेंशन। दूसरा हमको क्या दिया है, दूसरा हमको दिया है मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड को हम किससे लिखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड को हम बी से लिखते हैं, है कि नहीं। मैग्नेटिक फील्ड और बी इक्वल टू हमारा क्या होता है, चलो मैं यहाँ नीचे लिखता हूँ, देखो अच्छे से समझिएगा क्योंकि ये पूछा है तो फिर से पूछा जाएगा। ये होता है F by Q into V. F हमारा यहाँ पे क्या है, देखो सबका मैं मीनिंग लिख देता हूँ। एफ है हमारा फोर्स, ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना हो। क्यू है हमारा चार्ज, चार्ज है, है कि नहीं। और वी क्या है यहाँ, वोल्टेज मत समझ लेना, वी है हमारा वेलोसिटी, किस वेलोसिटी से वो हमारा चार्ज मूव कर रहा है, ठीक है। जब इसका सब का यहाँ पे फोर्स का आपको पता है, M L T minus two, Q charge है, चार्ज का डायमेंशन क्या होता है, एम्पियर में लिखते हैं कि नहीं, चार्ज का डायमेंशन एम्पियर में लिखते हैं। और भी वेलोसिटी है एल टी माइनस वन, बोलो यहाँ लिखूं कब, तो यार आपको ये सब समझ में आ ही गया होगा। जब यहाँ हम सबको रख के कंबाइंड करेंगे तो ये हमारा आएगा, आप खुद से रख के चेक करना क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करोगे एग्जाम में नहीं होगा।
ए माइनस वन। ये रहा हमारा मैग्नेटिक का। अब तीसरा हमारा क्या है, तीसरा भी देख लेते हैं। तीसरा है हमारा मैग्नेटिक मोमेंट, ये भी हमने सीखा ही है। मैग्नेटिक मोमेंट क्या होता है, जैसे देखो moment equal to force into distance होता है। इसी तरह मैग्नेटिक मोमेंट में क्या होता है, current into area. Magnetic moment यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ, ये फार्मूले हैं। Magnetic moment equal to I into A. I हमारा क्या है, आई है हमारा करंट, है कि नहीं, आई है हमारा करंट, और करंट या चार्ज ये सब है उसको हम एम्पियर में मेजर करते हैं, उसका जो dimensional analysis का फार्मूला होता है। और ए हमारा क्या है, एरिया। एरिया क्या होती है यूनिट, मीटर स्क्वायर। मीटर को किसमें मेजर करते हैं, लेंथ में। जब यहाँ पे हम मैग्नेटिक मोमेंट को किससे दिखाते हैं, एम से। जब यहाँ पे हम फार्मूला रखेंगे, एरिया होता है हमारा एल स्क्वायर और एच करंट है, करंट को हम एम्पियर ए के पावर वन लिखेंगे। तीन निकाल लिए हैं, चौथा भी निकाल ही लेते हैं। क्या है चौथा, permeability of free space, epsilon naught. इसका तो मैंने आपको बोला था, याद करके रखो, कई बार क्वेश्चन में पूछा गया है, आप पी वाई क्यू में देखना, और फिर से नेक्स्ट टाइम पूछा जाएगा। का जो F equal to one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square होता है, वहां से आप निकालोगे तो यही निकल के आएगा, M L T minus two into A के पावर माइनस टू। चलो अब यहाँ से देखते हैं कौन सा ऑप्शन मैच हुआ। टार्क का क्या आया है हमारा, टार्क का आया है M L square T minus two. कहाँ पे है M L square T minus two, ये रहा चौथे में। ए का किस में जा रहा है, चौथे में, या तो बी होगा या डी होगा, दो ऐसे ही कट गए। अब दूसरे का देखते हैं मैग्नेटिक फील्ड। मैग्नेटिक फील्ड हमारी क्या है, M T minus two A के पावर माइनस वन। देखो ऐसे ही दो निकाल लोगे काम हो गया। कौन सा हुआ, तीन में, तो हमारा कौन सा तीन में जा रहा है, तीनों कट गए हैं, ऑप्शन डी हमारा सही हो गया। आप दो भी निकाल देते बिना कुछ करे टिक कर देते, लेकिन मेरा काम है आपको सारी चीजें बताना, इसलिए इस सीरीज का नाम ही है कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन। क्योंकि अगर आप कॉन्सेप्ट नहीं सीखोगे, नेक्स्ट टाइम अगर एग्जाम में फिर से आएगा तो क्वेश्चन आपसे सॉल्व नहीं होंगे। इसलिए अभी अच्छे से प्रैक्टिस कीजिए और एक एक कॉन्सेप्ट को सीखिए जो कहाँ पे क्वेश्चन पूछ रहा है। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया वीडियो को पॉज करिए और एक बार फिर से ट्राई कीजिए। चलिए ये रहा डिस्प्ले पे अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपने मेरा पिछला सेशन देखा होगा, screw gauge वाला क्वेश्चन खुद से किया होगा, इस क्वेश्चन को मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ 50 सेकेंड के अंदर आसानी से कर लोगे। वहां पे मैंने screw gauge का पूरा डिटेल में सारी चीजें बताया हुआ हूँ, तो आपने नहीं देखा है जाके देखना, और इस पे पूरा क्वेश्चन डिटेल में कराया हूँ। देखो आपने एक बार कॉन्सेप्ट सीखा, क्वेश्चन रिपीट होना चालू हुए कि नहीं, ऐसे आप देखना 2020, 21, 22 सब इसी कॉन्सेप्ट पे ही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, केवल डेटा चेंज होता है, कॉन्सेप्ट एक बार सीख लीजिए बस। तो इसमें क्या बोल रहा है, while measuring diameter of wire using screw gauge the following reading were noted. Main scale reading is 1 mm and circular scale reading is equal to 42 divisions.
Pitch of screw gauge is 1 mm and it has 100 division on circular scale. The diameter of the wire is x by 50 mm. The value of x is. देखो यार ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसके बारे में मैंने पूरा डिटेल में कॉन्सेप्ट समझाया, इसलिए मैं यहाँ पे डायरेक्ट लिख रहा हूँ। तो हमें क्या दिया है यहाँ पे, देखो मेन स्केल रीडिंग जो डेटा दिया है उसको लिख लेते हैं। क्या दिया है वन एम एम, ये हमें दिया है मेन स्केल रीडिंग। और क्या हमको दिया है, जो हमारा सर्कुलर स्केल है वो हमारा क्या हो रहा है, जो हमारा सर्कुलर स्केल का डिवीजन है वो हमारा 42 डिवीजन से कोइंसाइड कर रहा है, है कि नहीं। और क्या हमको दिया है, पिच, पिच हमको दिया है, कितना दिया है, पिच हमको दिया है वन एम एम। और जो हमारा सर्कुलर स्केल पे टोटल नंबर ऑफ डिवीजन है वो हमें कितने हैं, 100 डिवीजन किस पे है, 100 डिवीजन है हमारे सर्कुलर स्केल पे, है कि नहीं, 100 डिवीजन ऑन सर्कुलर स्केल। अब सबसे पहले आपको क्या चाहिए measurement करने के लिए, measurement करने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए लीस्ट काउंट, क्योंकि जो हमारी टोटल रीडिंग आएगी, टोटल रीडिंग हमारी क्या होगी, मेन स्केल रीडिंग प्लस हमारा क्या होगा, लीस्ट काउंट इनटू जो हमारा सर्कुलर स्केल का डिवीजन कहाँ पे कोइंसाइड कर रहा है। अगर ये किसी तरह हमें निकल के आ जाए, इसकी वैल्यू दिया है एक्स बाई फिफ्टी, तो क्या हम एक्स नहीं निकाल लेंगे, आराम से निकाल लेंगे। देखो सारी चीजें दिया है, अननोन है लीस्ट काउंट। तो चलो सबसे पहले हम क्या करते हैं, लीस्ट काउंट निकालते हैं। तो लीस्ट काउंट इक्वल टू हमारा क्या होता है, screw gauge में याद है ना, screw gauge में होता है pitch divided by number of division on circular scale. इसको याद रखना, number of division on circular scale. तो कॉन्सेप्ट समझ में आया नहीं, और नहीं समझ में आया मैंने डिटेल में सारी चीजें वहां पे डिस्कस किया हुआ है पिछले सेशन में। पिच कितना दिया हुआ है वन एम एम, और इस पे कितने डिवीजन बने हैं हंड्रेड। जब इसको हम सॉल्व करेंगे निकल के आएगा zero point zero one M M. Least count हमको पता चल गई, सारी वैल्यू हमको दिया हुआ है। तो चलो हम टोटल रीडिंग में वैल्यू पुट करना चालू करते हैं। तो जो हमारी टोटल रीडिंग आएगी वो हमारी कितनी है, main scale reading. Main scale है one M M plus least count हमारा कितना आया है zero point zero one M M, zero point zero one M M into इसमें मल्टीप्लाई होगा सर्कुलर स्केल डिवीजन कहाँ पे कोइंसाइड कर रहा है, 42 डिवीजन पे इक्वल हो रहा है, तो ये हो जाएगा 42 इक्वल टू एक्स बाई फिफ्टी, जो हमको दिया हुआ है कि टोटल रीडिंग एक्स बाई फिफ्टी आ रही है। जब इसको हम सॉल्व करेंगे होगा जीरो पॉइंट फोर टू और वन एम एम, तो वन बाई फोर टू होगा कि नहीं, यही होगा वन बाई फोर। ये भी इधर एम एम में दिया हुआ है, देखो यहाँ पे एम एम में दिया हुआ है, डायमेंशन याद रखना तभी ये कटेगा। One point four two M M equal to x by fifty M M. यहाँ पे देखो M M M M cancel हो जाएगा, हमें एक्स की वैल्यू चाहिए, जब हम क्रॉस प्रोडक्ट कराएंगे one point four two into fifty, ये हमारा कितना निकल के आएगा, एक्स की वैल्यू हमारी निकल के आएगी सेवेंटी वन। कौन सा ऑप्शन सही हुआ, ऑप्शन बी। तो कितना इजीली हमने इस क्वेश्चन को कर दिया। अगर आपने कॉन्सेप्ट सीखा होगा बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, तुरंत इसको सीख लोगे। जब भी सर्कुलर स्केल या vernier calliper आए सबसे पहले लीस्ट काउंट निकाल लेना। रीडिंग का फार्मूला पता ही है, main scale division plus least count into, अगर vernier calliper रहेगा वी एच डी डाल देना, सर्कुलर स्केल रहेगा सी एच डी डाल देना। क्वेश्चन आपसे बन जाएगा, कुछ भी पूछे। बोलो समझ में आया कि नहीं? screw gauge और vernier calliper को अच्छे से सीख लेना, बार बार चार नंबर ये आपको दे के जाएगा और हर साल इस पे एक क्वेश्चन तो पूछे ही जाते हैं, नीट हो या JEE हो। I hope आपको समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया है वीडियो को पॉज करके एक बार फिर से देखना, बट इसको अच्छे से समझ लेना। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूं और देखिए कि कहाँ पे आपसे गलती हुई है। तो यार बहुत ही इजी क्वेश्चन है, इसमें कह क्या रहा है, what is the dimensional formula of A B inverse in the equation A van der Waals gas equation है, P plus A by V square, बहुत ही फेमस इक्वेशन है, इस पे बार बार क्वेश्चन आते हैं, कई बार आए हैं बदल बदल के data. Into V minus B equal to R T, where letters have their usual meaning. देखो यार ये यहाँ पे आपको दिया है, आपसे पूछ रहा है कि ए और बी के डायमेंशन को हम मल्टीप्लाई कराएं तो चारों में से कौन सा रिजल्ट होगा। तो मैंने आपको एक कॉन्सेप्ट बताया था, प्रिंसिपल ऑफ होमोजेनिटी। अगर हम दो क्वांटिटी को तभी ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं जब उनके dimensional फार्मूला क्या हो, सेम हो। हम दो क्वांटिटी को नोट करके लिख लो कि हम दो क्वांटिटी को तभी ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं जब इन दोनों क्वांटिटी का dimensional फार्मूला क्या हो, सेम हो। अगर सेम नहीं रहेगा तो हम उसको ऐड या सब्ट्रैक्ट नहीं कर सकते हैं। बोलो ये समझ में आया कि नहीं? अगर आपको नहीं समझ में आया है तो आपको जाके कॉन्सेप्ट सीखिए, वहां पे मैंने आपको डिटेल में dimensional analysis में सारी चीजें सिखाया हूं। अगर देखो हम P plus A V square एक साथ आ रहा है तो जो डायमेंशन P का होगा वही डायमेंशन किसका होगा, वही डायमेंशन होगा A by we square का। तो यहाँ से देखो V हमारा क्या है, यहाँ पे P है हमारा वॉल्यूम, पता है ना van der Waals gas equation. P हमारा क्या है, P है हमारा प्रेशर। ये चीजें याद है कि भूल गए? नहीं याद है यार, अच्छे से सब अभी एग्जाम देना, इतना जल्दी मत भूलो, ठीक है। चलो अब यहाँ पे हम वैल्यू पुट करते हैं। प्रेशर की डायमेंशन क्या होता है, फोर्स बाई एरिया। इसका डायमेंशन होता है एम एल माइनस वन, यही होगा ना, M L minus one into T minus two, ये होगा हमारा प्रेशर। अगर नहीं आता तो एफ बाई ए करके देख लेना, एफ का M L T minus two divided by L square करोगे, यही निकल के आएगा, equal to dimensions of A. और भी क्या है, वॉल्यूम, वॉल्यूम का क्या होता है, एल क्यूब, और इसका क्या है, हमारा स्क्वायर है। जब यहाँ पे हम सॉल्व करेंगे तो हमारा ए का डायमेंशंस क्या निकल के आएगा, एम, एल के पावर माइनस वन, टी के पावर माइनस टू इंटू इसके साथ देखो ये क्या हो जाएगा, एल के पावर सिक्स, है कि नहीं। तो अब हम एल का यहाँ पे मल्टीप्लाई कराएंगे तो पावर हमारी क्या होगी, पावर हमारी ऐड हो जाएंगी। ऐसे ही प्रोसीड करना है, कुछ भी पूछे, और ये बहुत बार पूछा गया है। एम देखो एल के पावर माइनस वन और ये प्लस सिक्स है, जब हम यहाँ पे करेंगे तो क्या हो जाएगा, माइनस वन प्लस सिक्स, तो एम एल के पावर फाइव इंटू टी के पावर माइनस टू, यही आया कि नहीं। ये हुआ हमारा डायमेंशन ऑफ ए का। जैसे ही हमें ए का पता चला तो क्या हम बी का नहीं निकाल सकते? सेम कॉन्सेप्ट, दो क्वांटिटी को तभी ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं जब दोनों का dimensional फार्मूला क्या हो, सेम हो। तो जो डायमेंशन फार्मूला वॉल्यूम का होगा वही डायमेंशन फार्मूला क्या होगा, बी का। वॉल्यूम का होगा हमारा एल क्यूब और वो डायमेंशन फार्मूला आ गया हमारा बी का। हमसे देखो पूछा क्या है, ए इंटू बी इनवर्स, है कि नहीं, ए इंटू बी इनवर्स। तो चलो इसको सॉल्व करते हैं। ए इंटू बी के पावर माइनस वन, इसका डायमेंशन लिखते हैं। तो यहाँ पे हमारा ए का डायमेंशन हमने क्या निकाला है, एम एल के पावर फाइव, यही ना, टी के पावर क्या है, टी के power minus two into B का डायमेंशन हमारा क्या है, बी का डायमेंशन हमारा आया है एल के पावर थ्री, लेकिन इसका क्या लेना है, इनवर्स। तो क्या हो जाएगा, एम एल के पावर फाइव, टी के पावर क्या आ जाएगा, टी के पावर माइनस टू इंटू हमारा एल के पावर है माइनस वन इंटू थ्री, एल के पावर माइनस थ्री। तो जब हम इसको सॉल्व करेंगे तो ये हमारा क्या आएगा, इसका डायमेंशन देखो कितना इजी, केवल कैलकुलेशन है और कुछ है नहीं यार, मैथ है बेसिक सी। एम ये देखो प्लस फाइव माइनस थ्री, कुछ इसमें मैं कर रहा हूँ, बस केवल अरेंज किया जा रहा है। M L square T minus two, ये रहा हमारा डायमेंशन। कौन सा ऑप्शन सही हुआ, M L square T minus two, option D. इतना इजीली हमने कर दिया, बस इसको याद रखना। अगर कुछ और भी क्वांटिटी आए, कभी भी कोई फार्मूला आए, अगर दो क्वांटिटी ऐड या सब्ट्रैक्ट हो रही हैं तो दोनों का डायमेंशन फार्मूला सेम होगा, इसको याद रखना। आप कैसा भी क्वेश्चन पूछेगा आसानी से कर लोगे। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। नहीं समझ में आया है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है यार, इसको सही करना, इसमें मत गलती करना। I hope आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हो गया तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूँ, देखिए कि कहाँ पे गलती हुई। Time periods of oscillation of the same simple pendulum measured using four different major reading. आप पता है ना टाइम पीरियड को स्कूल में एक्सपेरिमेंट करते हैं ना, जब हम देखते हैं कि एक टाइम पीरियड में कितना सेकेंड दे रहा है, दूसरे तीसरे चौथे में, फिर वो बोल रहा है कि the arithmetic mean of these readings in correct significant figure. इस चीज को याद रखना, कि करेक्ट सिग्निफिकेंट फिगर बहुत लोग इसको निकालेंगे और सीधा आंसर टिक करेंगे और प्लस फोर की जगह माइनस वन मिलेगा। इसलिए इस चीज़ को याद रखना, क्वेश्चन जब भी JEE हो या नीट हो, क्या पूछ रहा है और किस unit में पूछ रहा है, आंसर टिक करने के पहले दो सेकंड लगेंगे, उस चेक कर लेना, नहीं तो सारी मेहनत करने के बाद भी वो गलती हो जाएगी। देखो यहाँ पे क्या दिया है यार, टी वन हमको रीडिंग दिया है four point six two second, यहीं पे कर देता हूँ। टी टू दिया है हमको कितना, four point six three two second. और क्या है हमें टी थ्री, टी थ्री हमको दिया है फोर पॉइंट सिक्स सेकेंड। और क्या है चौथी रीडिंग, टी फोर हमको दिया है four point six four second. तो अर्थमेटिक मीन हमारा क्या होता है, सबका sum divided by total number. Mean reading तो वही होती है ना, मीन एरर। तो टी मीन इक्वल टू हम क्या लिखेंगे, टी मीन जो हमारा आएगा आएगा T one plus T two, यही आएगा ना, plus T three plus T four divided by four, ये होता है हमारा अर्थमेटिक मीन। तो यहाँ पे जब हम सबका सम करेंगे four point six two plus four point six three two plus four point six plus four point six four, जब इसको हम डिवाइड करेंगे चार से तो हमारा कितना आएगा, सबका सम लेंगे, ये हमारा निकल के आएगा सॉल्व करने पे टी मीन। टी जो हमारा मीन निकल के आया है वो निकल के आया है four point six two three second. ये हमारा क्या है आंसर। देखो जैसे ही बहुत लोग ये सॉल्व करेंगे सीधा डी टिक कर देंगे और यहाँ पे ये आपका गलत हो जाएगा। इसलिए मैं बता रहा हूँ गलतियाँ कहाँ पे होती हैं। यहाँ पे पूछा है सिग्निफिकेंट फिगर, तो सिग्निफिकेंट फिगर क्या होता है कि जो हमें डेटा दिया गया है जैसे सबसे लीस्ट नंबर का कौन सा है सिग्निफिकेंट, पता है ना, टोटल नंबर को काउंट करना। जैसे इसका देखा जाए थ्री है, इसका देखा जाए फोर है, इसका देखा जाए टू है, वन टू, इसका देखा जाए थ्री। तो जो हम सिग्निफिकेंट फिगर में देते हैं जो सबसे कम सिग्निफिकेंट होगा उसी फॉर्म में आंसर देंगे। तो सबसे कम सिग्निफिकेंट हमारा कितना है, लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर, जो इन सब में लीस्ट होगा उसी में आंसर देना है। जो हमारा लीस्ट सिग्निफिकेंट फिगर है वो है हमारा टू। तो हमारे आंसर में कितने होने चाहिए, जो हमारा टी मीन आएगा, टी मीन हमारा निकल के आएगा फोर पॉइंट सिक्स सेकेंड। कौन सा ऑप्शन सही हुआ, ऑप्शन बी। ये मत करना नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। सिग्निफिकेंट फिगर पता है ना, नंबर काउंट करने होते हैं, फिर उसमें कुछ जीरो के रूल होते हैं। आप जाना प्लेलिस्ट में वीडियो बना है, मैंने पूरा कॉन्सेप्ट डिटेल में सिखाया, एक बार देख लेना, सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। I hope आपको ये समझ में आ गया होगा। अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन। इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आते हैं, इसलिए मैंने इसको लिया है। आप शांति से आसानी से सॉल्व कीजिए, तब तक सॉल्व कीजिए जब तक चारों में से कोई एक ऑप्शन मैच ना हो जाए। बहुत ईजी क्वेश्चन है।
आई होप आपने सॉल्व कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूँ। और देखिए कि कहाँ पे गलती हुई और इस अप्रोच को समझिए कि नेक्स्ट टाइम अगर एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आए तो आप कैसे उसको सॉल्व करोगे। देखो ये कह क्या रहा है यार, the speed of a wave produce in water is given v equal to lambda के पावर ए, जी क्या है, ग्रेविटी है, रो क्या है, डेंसिटी है, सबके पावर ए बी सी दिया हुआ है, lambda g and rho are wavelength है। क्वेश्चन में मेंशन किया रहेगा किसकी मीनिंग क्या है। आपसे पूछ रहा है ए बी और सी की वैल्यू। चलो हम इसको पहले लिख लेते हैं। हमें क्या दिया है, v इक्वल टू दिया है लैम्डा के पावर ए, सी के पावर बी और रो के पावर क्या दिया हुआ है, सी। इसको जो क्वेश्चन में दिया है मैं पूरा कॉन्सेप्ट बता रहा हूँ इसलिए लिख रहा हूँ, ठीक है। लैम्डा हमारा क्या है, वेवलेंथ। अच्छे से इसको समझिए। और इसको हम किसमें मेजर करते हैं, मीटर में। तो हम मीटर में मेजर करते हैं और इसका dimensional फार्मूला क्या होता है, एल। लेंथ को मेजर करने के लिए मीटर होता है। टी क्या है हमारा, acceleration due to gravity, acceleration due to gravity, इसका क्या होता है, L T minus two dimensions. और रो क्या है हमारा, डेंसिटी है कि नहीं, रो क्या है हमारी डेंसिटी। डेंसिटी का डायमेंशंस क्या होता है, मास बाई वॉल्यूम। वॉल्यूम को हम unit होती है लेंथ, वो ऊपर आएगा तो एम एल के पावर माइनस थ्री। वो डायमेंशंस पता चल गया कि नहीं कौन क्या है। अब जब ये पता चल गया और वेलोसिटी का क्या होता है, तो यहाँ पे भी क्या है हमारी वेलोसिटी है, है कि नहीं, भी है हमारी वेलोसिटी। वेलोसिटी की unit होती है क्या dimensional formula, metre per second, metre को लेंथ से, टाइम ऊपर आएगा एल टी माइनस वन। कभी भी जो भी क्वेश्चन दिया रहे जिसका मीनिंग यहाँ पे दिया रहे, पहले सबका dimensional फार्मूला लिख लेना है, उसके बाद वैल्यू पुट करना चालू करना है लेफ्ट और राइट साइड में। चलो हम डायमेंशन फार्मूला यूज करना शुरू करते हैं, यूजिंग dimensional फार्मूला, ठीक। बोलो समझ में आया कि नहीं? जहां भी कुछ भी डाउट हो आप बोलना, कुछ नहीं है यार, यही अप्रोच को फॉलो करना है। लेफ्ट साइड क्या है, वेलोसिटी, वेलोसिटी की क्या है, एल टी माइनस वन। तो हम एम को भी लाते हैं, एम के पावर जीरो, किसी के भी पावर जीरो रहेगा तो वन ही होती है, कोई फर्क नहीं। एल के पावर वन, टी के पावर हमारा क्या आ जाएगा, माइनस वन। अब इधर पुट करते हैं, एल है लेंथ, वेव लेंथ के लिए, acceleration due to gravity L T minus two के पावर क्या है, बी। इसी तरह हमारा डेंसिटी है एम एल के पावर माइनस थ्री और इसके पावर क्या है, सी। अब चलो सबका पावर इसके साथ हम मल्टीप्लाई करके एक साथ करेंगे, तभी तो हम कंपेयर करेंगे। इधर हमारा आएगा एम के पावर जीरो, एल के पावर वन, टी के पावर माइनस वन। अब इधर भी देखो सबको हम एक साथ करते हैं, एम एल और टी को, ठीक। तो यहाँ पे एम कहाँ पे है, एम ये देखो लास्ट में है और इसके पावर पे क्या है, सी, एम के पावर सी। अगला टर्म आएगा एल। अब देखो एल कहाँ पे है, यहाँ पे है ए, यहाँ पे है ए। दूसरे में देखो एल के पावर क्या है, बी भी है, ए प्लस बी।
और यहाँ पे देखो तीसरे वाले में क्या है, माइनस थ्री और उसके ऊपर क्या है, सी, तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस थ्री सी। बोलो समझ में आने कुछ नहीं? तो यार आपको पता है ना सिमिलर क्वांटिटी का अगर हम प्रोडक्ट सेम हो, अगर बेस सेम हो तो पावर क्या होती है, ऐड हो जाती है विथ साइन, वही मैं यहाँ पे कर रहा हूँ। अगला है टी, टाइम पे देखो इसमें टाइम नहीं है, इसमें क्या है माइनस टू बी, यहाँ पे क्या है कुछ नहीं है। तो ये समझ में आया कि नहीं? दोनों तरफ आप देखो M L T M L T हो गए। अब आपको एक एक को कंपेयर करना है और आपको ए बी सी की वैल्यू निकालनी है। अब तो एकदम इजी हो गया, केवल इक्वेशन सॉल्व करना है। तो चलो सबसे पहले हम एम को कंपेयर करते हैं दोनों साइड। जब एम को हम लेफ्ट एंड राइट कंपेयर करेंगे तो इधर देखो एम की पावर क्या है जीरो, इधर क्या है एम के पावर सी, तो जो हमारी सी की वैल्यू निकल के आई वो हमारी क्या निकल के आ गई है जीरो। और हम देख लेते हैं जो हमारा इजी रहेगा ना पहले हम उसको निकालेंगे। देखो एल को करोगे यहाँ तीन अननोन है, मानो सी पता चल गया लेकिन बी फिर भी अननोन है, तो उसके पहले हम टाइम को कंपेयर कर लेते हैं। तो जब हम टाइम को कंपेयर करेंगे दोनों साइड तो हमारा क्या आएगा, इधर टाइम की पावर क्या है माइनस वन, इधर है माइनस वन और इधर क्या है टाइम की पावर माइनस टू बी। इसी तरीके से करना है जहाँ से वैल्यू पता चलती रहे। तो यहाँ से जो हमारी बी की वैल्यू है वो निकल के आई वन बाई टू। देखो दो वैल्यू हमें पता चल गई है सी और बी। अब जैसे ये पता चली, अब हमारा बचा क्या है एल। एल को हम कंपेयर करते हैं, इधर क्या है एल के पावर है वन और इधर क्या है ए प्लस बी, यही है ना, क्या है A plus B minus three C. तो हमें ए अननोन है वही निकालना है, one equal to A, B की वैल्यू आई है वन बाई टू और सी की वैल्यू है थ्री इंटू जीरो। जो ए बी क्या है ना वही उस उठा के रख रहा हूँ। ए की वैल्यू आ जाएगी वन, इधर प्लस है आएगा माइनस हो जाएगा वन बाई टू, तो ये भी निकल के आई वन बाई टू। जो हमसे ए बी और सी की वैल्यू पूछा था, ए की वैल्यू आई है वन बाई टू, बी की वैल्यू आई है वन बाई टू और सी की वैल्यू आई है जीरो। तो कितना इजीली हमने इसको कर दिया, one by two, one by two और जीरो। कुछ नहीं करना, डायमेंशन को यहाँ पे ऐसे दोनों तरफ लिख देना। इसके बाद M L T A temperature कुछ भी दिया रहे आप उसको एक एक करके पावर को कंपेयर करना और जो अननोन रहे यहाँ पे इक्वेशन बनेंगे और उनकी वैल्यू निकाल लेना। सबसे पहले उसको निकालना जिसकी वैल्यू कम से कम वेरिएबल पे डिपेंड हो, तो आपको क्वेश्चन आसानी से सॉल्व हो जाएगा। बोलो समझ में आया कि नहीं? अगर कहीं भी कुछ भी डाउट है वीडियो को पॉज करिए, एक बार फिर से देखिए, सारा डाउट क्लियर हो जाएगा। इस टाइप के कॉन्सेप्ट को सीखना, क्योंकि नेक्स्ट टाइम फिर से क्वेश्चन आएंगे और पीवाईक्यू में भी कई बार इस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए, इसलिए कॉन्सेप्ट को मैं पूरा डिटेल में आपको सिखा रहा हूँ। चलिए ये रहा अगला क्वेश्चन, वीडियो को पॉज करिए और खुद से ट्राई कीजिए।
आई होप आपने ट्राई कर लिया होगा। अगर आपसे सॉल्व हुआ तो बहुत ही अच्छी बात, नहीं हुआ मैं कर रहा हूँ। और देखिए कि कहाँ पे गलती हुई और इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे तो आप कैसे सॉल्व करोगे। देखो यार, जितने भी इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ना, कैसे क्वेश्चन बनेंगे, मैं सबको ले ले रहा हूँ। बस केवल फार्मूले या डायमेंशन ही चेंज होंगे, डेटा चेंज होगा, बाकी सारा अप्रोच सेम रहेगा। तो आप पी वाई क्यू पूरा प्रैक्टिस कीजिए, देखिए आपका एक भी क्वेश्चन नहीं रुकेगा। तो चलो इस टाइप के क्वेश्चन हम कैसे करेंगे, कुछ भी दिया रहे तो उसको हम सीखते हैं। देखो ये कह क्या रहा है, A body of mass 5 plus minus 0.5 kg is moving with a velocity of 20 plus minus 0.4 meter per second. Its kinetic energy will be, देखो एरर है जो प्लस माइनस में दिया जाता है, ये भी एरर है और ये मेन क्वांटिटी है। तो यहाँ पे हम पहले इसको लिखते हैं आराम से। इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे, आप कैसे करोगे ना उसको सीखिएगा। रेजिस्टेंस कुछ भी देता है, बहुत सारे क्वेश्चन इसमें बनाता रहता है। 5 प्लस माइनस 0.5 के जी, ये हमारा क्या है, मास, ठीक। इसी तरह हमारा क्या है अगला, वेलोसिटी। वेलोसिटी हमें कितना दिया हुआ है, 20 प्लस माइनस 0.4 मीटर पर सेकेंड। अब यार आप देखो जो ये हमारा है ऊपर की, ये है हमारी मेन क्वांटिटी एम, ठीक। और जो ये एरर है इसको हम बोलते हैं डेल्टा एम, जो उसमें त्रुटि हो रही है उसको मेजर करने में। इसी तरह जो पहली क्वांटिटी है वो वेलोसिटी, जो इसको मेजर करने में त्रुटि हो रही है वो है हमारी डेल्टा we. जब हम काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे, जो हमारा फाइनल काइनेटिक एनर्जी आएगा उसको हम क्या लिखेंगे, काइनेटिक एनर्जी है कि नहीं, ये लिखेंगे ना। एक मिनट, पेन फंस रही है। जो हमारा आएगा काइनेटिक एनर्जी उसको हम क्या लिखेंगे, kinetic energy plus minus change in kinetic energy. इसको मेजर करने में क्या चेंजेस हुए, ये हमारा मेन फार्मूला। ऐसा मत सोचना कि यहाँ पे काइनेटिक काइनेटिक से कट जाएगा, इसी फॉर्म में लिखा जाएगा कि नहीं, बिल्कुल लिखा जाएगा। तो चलिए हम पहले काइनेटिक एनर्जी निकालते हैं, फिर काइनेटिक एनर्जी को मेजर करने में कितनी त्रुटि हुई उसको निकालेंगे और हमारा फाइनल आंसर आ जाएगा। चलो kinetic energy, kinetic energy equal to क्या होता है हमारा, काइनेटिक एनर्जी इक्वल टू होता है half M V square. Value put करिए, हाफ एम की वैल्यू कितनी है, एम की वैल्यू है 5, वी की वैल्यू है 20 का स्क्वायर। जब इसको सॉल्व करोगे 20 का 400 हो जाएगा और ये 2, तो कितना आएगा हमारा 1000 आएगा। जो हमारी काइनेटिक एनर्जी निकल के आई, ये आई हमारी 1000 जूल। हमारा काइनेटिक एनर्जी निकल के आ गया। आप इस मेजर करने में कितनी त्रुटि हुई उसको कैसे निकालना है, मेन अप्रोच उसमें है, उसको हम एक एक करके सीखते हैं, ठीक है। चलो शुरू करते हैं उसको निकालना। तो आप मुझे बताओ, जो हमारा काइनेटिक एनर्जी है, जो हमारा काइनेटिक एनर्जी है वो हमारा क्या है?
Half M V square. Half क्या है, कांस्टेंट है, कुछ उसमें नहीं होगा। अगर इसका हम एरर लिखें, अगर इसका हम एरर लिखेंगे तो कैसे आएगा, change in kinetic energy with respect to हमारा ओरिजिनल काइनेटिक एनर्जी कितनी थी। इसी तरह अगर हम इधर लिखेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, change in mass divided by mass. कि हम एरर इसी तरह लिखते हैं कि हमें मेजर करने में कितना त्रुटि हुआ डिवाइडेड बाय ओरिजिनल प्लस, अब देखो मैंने ट्रिक बताया था, जो पावर है वो बगल में आ जाएगी, तो टू इंटू वेलोसिटी को मेजर करने में कितना चेंजेज हुआ, सारी वैल्यू पता है। क्या हम चेंज इन काइनेटिक एनर्जी नहीं निकालेंगे एकदम आसानी से, डिवाइडेड बाई थाउजेंड। इधर हमारा कितना है डेल्टा एम, देखो डेल्टा एम की वैल्यू कितनी है जीरो पॉइंट फाइव। इसी तरीके से क्वेश्चन प्रोसीड करने हैं, एकदम आराम से प्यार से करना, क्वेश्चन में कोई भी गलती नहीं होगी। जल्दबाजी करोगे क्वेश्चन गलती होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होंगे। डेल्टा वी बाई वी, ये आ जाएगा हमारा zero point four divided by V की वैल्यू हमारी कितनी है, वी की वैल्यू है ट्वेंटी। जब इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये हमारा कितना आएगा, जब इस सारी वैल्यू को हम यहाँ पे सॉल्व करेंगे, change in kinetic energy divided by thousand, ये हमारा निकल के आएगा। देखो सॉल्व करने में मैंने डायरेक्ट किया है तो लिख रहा हूँ, ये निकल के आएगा जीरो पॉइंट वन फोर। यहाँ पे जब हम चेंज इन काइनेटिक एनर्जी निकालेंगे, ये हमारा देखो थाउजेंड का यहाँ पे क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई हो जाएगा कि नहीं, तो zero point one four into thousand joule. अभी ये क्या है, जूल में है ना, चेंजेज है तो यूनिट तो आए ही नहीं जूल में डायरेक्ट। तो यहाँ पे जब हम वैल्यू पुट करेंगे निकल के आएगा अपना वन फोर्टी जूल। बोलो ये समझ में आया कि नहीं, क्या हमने किया, कुछ नहीं। अरे यार जो हमने एरर कभी देखो स्टार्टिंग में इस टाइप के क्वेश्चन किए थे ना, T equal to two pi root M by K, वही यहाँ पे लगाया है। हमारा kinetic equal to half M V square है। अगर हमें एरर लिखना है उसमें चेंजेज कितने हो रहे हैं with respect to original, half हमारा कांस्टेंट था, मास में कितना चेंजेज हो रहा है with respect to mass, velocity में ये सारी वैल्यू यहाँ पे दी हुई थी, इनको उठा के हमने यहाँ पे पुट किया और हमारा आंसर निकल के आ गया। जो हमारा फाइनल काइनेटिक एनर्जी निकल के आया है, जो यहाँ पे हमसे पूछ रहा था काइनेटिक एनर्जी, तो काइनेटिक एनर्जी हमारी कैसे हम लिखेंगे, पहले तो मेन जिसमें कोई एरर नहीं है, फिर हमारी एरर कितनी हो रही है 140 जूल की। ये रहा हमारा final answer, thousand plus minus one forty joule. जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आए बोलो आप कर दोगे कि नहीं, कौन सा ऑप्शन सही हुआ, ऑप्शन ए। कुछ भी दिया रहे आपको, मानो टार्क फोर्स, कोई भी फार्मूले का क्वेश्चन दिया रहे फिजिक्स में जो भी यूज हो रहा है, कैसे प्रोसीड करना है कर दोगे कि नहीं, कितना त्रुटि हो रहा है विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजिनल, पहले मेन निकाल लेना, फिर यहाँ पे मल्टीप्लाई करा देना, आप आसानी से इस टाइप के क्वेश्चन सॉल्व कर लोगे।
तो ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन। आप इस आठों क्वेश्चन को अच्छे से प्रैक्टिस करना, कॉन्सेप्ट को सीखना, देखना कि इसके प्रीवियस ईयर में जो भी क्वेश्चन आए होंगे, अभी जो और कॉन्सेप्ट बचे हैं उसको मैं कराऊंगा, बट 80% इस सिमिलर कॉन्सेप्ट पे आए हैं। एक भी ऐसा कॉन्सेप्ट नहीं है जो क्वेश्चन के थ्रू कवर ना हुआ हो, इसलिए मैंने इसका नाम रखा है कॉन्सेप्ट थ्रू क्वेश्चन। अभी टाइम है, अच्छे से क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए ताकि आपकी एक अच्छी सी रैंक आ जाए। तो चलिए इसी के साथ हम आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। मिलते हैं अगले सेशन में ऐसे ही कुछ अच्छे नए क्वेश्चन के साथ। तब तक आप ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस कीजिए, कॉन्सेप्ट रिवाइज कीजिए। Thank you.